अगर कोई महिला सिफ अपना दूद अपने बेवी को पिलाती है तो वो छे महिने तक सुरक्षित संबद मना सकती है आज हम बात करेंगे उन महिलाओं के बारे में जो मिक्स फीडिंग कराती है अपना भी दूद पलाती है बच्चो को और उपर की बी चीजे बच्चो को देती है तो ऐसे में वो कितने हफ़ते तक सेफ और सुरक्षित संबद मना सकती है बिना किसी प्रोटेक्शन को यूज किये तो अगर ऐसी स्थिती किसी महिला के साथ है जो अपनी फीडिंग भी कराती है बच्चो को और साथी साथ उपर का भी दूद फीड कराती है वो कंडिशन माइट भी पॉसिबिल की ऑपरेशन ये सेजेरिन की वज़े से भी हो सकती है तो ऐसे में वो बहिलाएं सिर्फ छे हफ़ते तक ही सुरक्षित हैं ध्यान रखिए अगर आपकी स्थिती ऐसी है कि आप मिक्स फीडिंग कराते हैं तो आप डिलिवरी के छे हफ़ते तक ही सेफ संबंद बना सकते हैं बिना प्रोटक्शन के आप कोंटेक्ट कर सकते हैं अपने साथी के साथ और उसके बाद आपको कोई ना कोई गर्म रोटक सादन इस्तमाल करना है इसे कि आपको दोबारा प्रेशन सी ना हो वह स्वास्त के लिए फिर इतनी जल्दी ठीक नहीं है मुझे अमीर है कि बहुत कम शब्दों में आपको पूरी जनकरी मिली होगी दूसरी जो और दो कंडिक्शन हैं उनको हम अगली बार में डिस्क्राइब करेंगे वैल हमारे वीडियो को लाइक करने के लिए और इसका फीडबेक देने के लिए बहुत-बहुत आपका शुकरिया और अगर आप में वीडियो पसंद आते हैं तो अपने फीडबेक हैं फिर भी लाइक करके जरूर दे और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी फैमिली में शामल अब तो नेक्स वीडियो में फिर मिलते हैं एगने टप्पे के साथ तिल दन की फिस्मालिंग सी यू